हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जिसे आप बहुत ही आसान तरीके से घर पर बना सकते हैं। इसके लिए हमें ज़्यादा सामग्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस इसे हम दो चीज़ों से तैयार करने वाले हैं। आइए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चावल का आटा ले लेंगे। यहाँ पर हमने चावल का आटा ले लिया है। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावल को भिगो लें, दो तीन घंटे बाद उसे पीस लें। इसके बाद हम थोड़ा सा बेकिंग पाउडर ले लेंगे। अब हम चावल के आटे में पानी ऐड करके मिला लेंगे। मिलाने के बाद आप कुछ देर के लिए इसे सेट होने के लिए छोड़ दें ताकि हमारा चावल का आटा खिल जाए। इसके बाद हम आलू उबालेंगे। यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ का आलू लिया है। इसे हम कुकर में या किसी भगोने में उबाल लेंगे। हमने यहाँ पर आलू उबलने के लिए रख दिया है। अब हमारा आलू उबल चुका है। यहाँ पर हमने आलू निकाल लिया है। अब इसके बाद एक फ्राई पैन में या कढ़ाई में हम वन टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। उसमें हम पंचफोड़न ऐड करेंगे। जब तक हमारा पंचफोड़न चटक ना जाए, तब तक हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। पंचफोड़न चटक जाने के बाद हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दिया है। इसके बाद हम एक चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाला ऐड करने के तुरंत बाद ही आलू ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने जो उबला हुआ आलू था उसे ऐड कर दिया है। याद रखें, मसाला डालने के तुरंत ही बाद हम आलू ऐड कर देंगे, नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा। और आप फ्लेम को लो रखें। इसके बाद हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद आप इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती ऐड कर देंगे। कुछ देर ठंडा होने के बाद हम इसे मैश कर लेंगे। आप आलू को मैसर की मदद से मैश कर लें। यहाँ पर हमने मैश कर लिया है। हमारा चोखा बनकर तैयार हो गया है। हमें थोड़ा-थोड़ा चोखा लेकर चिपटी चिपटी गोलियाँ तैयार कर लेनी है। जिस तरह से हमने बनाया है इसी तरह से आप भी बना लें। गैस पर हमने पात्रा बनाने वाली कढ़ाई रखी है। इसमें हमने नीचे पानी रखा है। अब हम चावल के आटे को इस तरह से बारी-बारी से बनाना स्टार्ट करेंगे।
आप चावल के आटे को ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये फैल जाएगा। एक एक चम्मच के बराबर आप चावल के आटे को ऐड करें, क्योंकि हमें इसमें जो आलू की चिपटी चिपटी गोलियाँ बनाई हैं उसे ऐड करना है। इसे भर देने के बाद अब चलते हैं हम अपने चोखे की तरफ। जो हमने चिपटी चिपटी गोलियाँ बनाई हैं उसे हमें एक एक करके इसके ऊपर रख देना है। आप रखने के बाद थोड़ा सा इसे प्रेस कर सकते हैं, ज़्यादा प्रेस ना करें, हल्का ही प्रेस करें। यहाँ पर हमने एक एक करके सब पर रख दिया है। अब इसके बाद हमें आटे को थोड़े-थोड़े करके एक के बाद एक पर ऐड कर देना है। हमें उतना ही ऐड करना है जितने से हमारी स्टफिंग ढक जाए। यहाँ पर देख सकते हैं हमारी स्टफिंग पूरी तरह से ढक चुकी है। अब इसके बाद हम इस पर ढक्कन लगा देंगे। हमने यहाँ पर ढक्कन लगा दिया है। पक जाने के बाद हम इसे ओपन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पक कर रेडी हो चुका है। आप इसे तुरंत ना ओपन करें, इसे एक आध घंटे रहने दें। अगर आप इसे तुरंत निकालेंगे तो ये टूट जाएगा। आप देख सकते हैं ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसे फ्राई करके भी खा सकते हैं। किसी तीखी चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।